तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मजे में होंगे। तो आइए आज की इस video में हम लोग देखते हैं कक्षा दसवीं के ncert गणित का प्रश्नावली 5.1 का प्रश्न संख्या दो का ऑल पार्ट्स, मतलब कि इसमें जितने भी सवाल होगा दो नंबर में सभी सवाल को देखेंगे। और हाँ भैया, इससे पहले जितने भी अध्याय, जितने भी सवाल है, सभी सवाल और अध्याय का video बन चुका है यार, कर क्या रहे हो, जाके देख लेना। ओके, तो आ जाओ देख लेते हैं दूसरे नंबर सवाल, ध्यान देना है यहीं पे, ठीक है। दूसरे नंबर सवाल में देखो क्या कह रहा है कि दी हुई एपी के प्रथम चार पद लिखिए, ठीक है, जबकि प्रथम पद ए और सर्वांतर डी निम्नलिखित है। मतलब ये कि एपी का चार पद लिखना है जिसमें हम लोग को ए पता है, पहला पद पता है और सर्वांतर डी दे रखा है। चलिए आइए देख लेते हैं। हाँ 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 चलिए देखो यहाँ पे दे रखा है एक नंबर में, एक नंबर में ए बराबर दे रखा है टेन और डी बराबर दे रखा है कितना, दस। तो ए वन बराबर हो गया दस, मतलब पहला पद दस। अगर ए टू बराबर हम लोग को निकालना है तो सूत्र होता है ए टू के लिए ए प्लस डी। अगर ए थ्री निकालना है आप लोग को तो याद हो करना है ए प्लस टू डी। अगर ए फोर निकालना है आप लोग को मतलब ए प्लस थ्री डी, ठीक है। अगर ए फाइव निकालना, मान लिया यहाँ तो नहीं जरूरी है निकालने का, लेकिन अगर निकालना है ए प्लस फोर डी। ध्यान देना, ये सूत्र याद करने का चीज़ नहीं, थोड़ा सा दिमाग लगाने वाली चीज़। यहाँ से दिख रहा है मेरा फेस, हाँ देखो यहाँ पे टू निकालना है तो सिर्फ डी, थ्री निकालना है तो यहाँ पे टू डी, मतलब अगर तीसरा निकालना है तो टू डी, अगर चौथा निकालना है तो थ्री डी, अगर पांचवा निकालना है तो चार डी। ये दिमाग लगा लीजिए एक बार, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए अब इस पे हम लोग को निकाल लेना है आराम से। देखिए ए का मान दस, सर डी का मान कितना है, कहेंगे सर दस ही है, बराबर बीस निकल गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ए का मान सर दस और प्लस दो और गुने कितना है दस, कहे कि दो गुने दस हो जाएगा। डी का मान यहाँ पे गुना में है टू डी, तो लिखेंगे यहाँ पे दस दूने बीस, ये हो गया दस दूने बीस और दस तीस, ठीक है। ये चीज़ तो आप लोग जानते होंगे इसे कैसे कर रहे हैं सर। दस प्लस तीन, तीन गुने का कितना है दस है, ठीक है, इस तरह लिख दिए, कोई दिक्कत। दस तिया तीस, दस चालीस बराबर चालीस। अब यहाँ पे ए फाइव नहीं निकालेंगे हम, क्यों निकालें, जरूरी नहीं, हम जानते हैं इसका पचास निकल के आएगा, ठीक है, लेकिन नहीं, जितना बोल रहा उतने हम लोग दिमाग लगाएं तो बेहतर होगा। ओके, जितना बोल रहा था उतना हम आपको निकाल ही दिए हैं, टेंशन नहीं लीजिए। हाँ तो ये निकल के आ गया। ओके, अब देखो एपी का सीरीज लिखना हम लोग को जो निकाले हैं, क्या निकाले हैं, दस पहला, दूसरा बीस, तीसरा तीस और चौथा चालीस। ये निकल के आया दस बीस तीस, चालीस, ये पद निकल के आया है। एपी का ये सीरीज हमने लिख दिया है यहाँ पे। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। एगो और एगो और हम लोग देसी तरीका जानेंगे, अपना वाला दिमाग वाला तरीका। देखो जब ए पद दे रखा है दस और ये जो है डी दे रखा है दस, ध्यान दीजिएगा एग्जाम में आवे तो गर्दा छुड़ा देना, इसे ऑब्जेक्टिव में आवे तो गर्दा छुड़ा देना। ए बराबर जो है, ए बराबर पता रहे और चार की पाँच दस जितना बोले, ठीक है, जितना ए ए जो दे रखा है ए पद उतना देखिए दस प्लस ये पहला हो गया, दूसरा बीस हो जाएगा, तीसरा तीस हो जाएगा, सब में जोड़ते जाइए दस, चालीस हो जाएगा, इसमें पचास हो जाएगा, फिर दस जोड़ दीजिए साठ हो जाएगा, फिर दस जोड़ दीजिए सत्तर हो जाएगा, दस जितना रहे डी उतना जोड़ते चलना है, ये पद निकल जाएगा। ये और वो, ये किताबी अभी आप लोग को समझना है। ओके, मैंने वो तरीका बता दिया आप लोग को। दूसरा नंबर सवाल है, ध्यान देंगे। दूसरा नंबर सवाल दे रखा है यहाँ पे ए बराबर माइनस टू और डी बराबर दे रखा है जीरो। भैया जीरो दे रखा है, इसका कोई मतलब ही नहीं बनता यार, कुछ भी जीरो दे रखा है। अच्छा आ जाओ, कोई नहीं कर लेते। मैंने आप लोग को बताया ए बराबर ए वन बराबर दो है, तो ए टू निकालना है, तो क्या बताया था, ए प्लस डी बताया था। तो ए का मान माइनस का दो प्लस डी का मान कहते हैं जीरो, तो बराबर क्या निकल के आ जाएगा माइनस का दो, ठीक है, माइनस दो प्लस जीरो तो क्या हो जाएगा माइनस का दो। ए थ्री बराबर क्या हो जाएगा ए प्लस टू डी, देखो बराबर माइनस का दो, ठीक है, माइनस का दो प्लस दो और यहाँ पे डी का मान कहते हैं जीरो, ये दोनों मल्टीप्लाई हुआ तो क्या हो जाएगा जीरो और बच क्या गया माइनस का दो ही, ठीक है। ए फोर बराबर ए प्लस थ्री डी, ये न होता है ए प्लस थ्री डी, यहाँ पे माइनस का टू प्लस ये इसको इसे लिखना है थ्री और जीरो मल्टीप्लाई करो, जीरो ही हो जाएगा बराबर माइनस थ्री बच जाएगा। ओके, तो एपी का जो सीरीज निकल के आया माइनस का दो, माइनस का दो और माइनस का दो और माइनस का दो, चार को बोल रहा था निकालने के लिए, जो हमने निकाल दिया इस प्रकार से। अब यहाँ पे डिफरेंस जो है उसका जीरो है, मतलब यहाँ पे कोई डिफरेंस ही नहीं, जीरो का डिफरेंस है। एपी में तो है लेकिन इसमें कितना का डिफरेंस, जीरो का, जैसन है वो इसने एपी का सीरीज आ गया। तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। आइए तीसरे नंबर सवाल पे आइए गर्दा छुड़ाते हैं। तीसरा नंबर सवाल है ए बराबर चार और डी बराबर माइनस का तीन, ठीक है। चलो ए वन बराबर क्या हो जाएगा, तो सर चार हो जाएगा, और ए टू बराबर अगर पूछेंगे तो कहेंगे सर ए प्लस डी होता है, ए प्लस डी, तो ए का मान कितना सर चार प्लस माइनस का तीन है डी का मान, तो प्लस माइनस माइनस चार में से तीन गया तो एक, ठीक है, एक ही ना हो जाएगा। हाँ, ए थ्री बराबर ए टू निकल गया three, A plus two D, तो सर ए है चार प्लस तो प्लस ब्रैकेट दे देते हैं टू, इसको भी घेर देते हैं और डी का भी मान घेर देते हैं, कोई दिक्कत। अब देखो यहाँ पे ये चिन्ह लगाना भी जरूरी नहीं, ब्रैकेट हो गया तो गुना ही होता है उसका मतलब। तीन दूना छः, छः जो होगा माइनस में होगा, ठीक है, प्लस माइनस देखो तीन दूना छः, ये क्या हो जाएगा प्लस तीन दूना छः जो ये माइनस में आ जाएगा, ठीक है, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो निकल के क्या आ जाएगा, निकल के क्या आ जाएगा माइनस का दो, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गया होगा। चलो उधर लिख दिए। आइए ए फोर निकाल लेते हैं, ए प्लस थ्री डी, ठीक है, फोर, ए का मान फोर प्लस यहाँ पे थ्री हो जाएगा, गुने का माइनस का डी का मान क्या दे रखा माइनस का तीन, देखो चार प्लस, अब माइनस हो जाएगा ना, यहाँ प्लस नहीं देना चाहिए, चार, अब देखिए यहाँ पे तीन तिया नौ, नौ जो होगा माइनस में होगा, क्या कि तीन जो है माइनस में है, तो ये माइनस में और यहाँ प्लस प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस का नौ, यहाँ क्या हो जाएगा माइनस का पाँच हो जाएगा। तो एपी का सीरीज जो निकल के आया वो लिख देना है, एपी बराबर जो निकल के आया पहला चार, दूसरा एक, तीसरा माइनस दो और माइनस तीन और माइनस पाँच, ये निकल के आया है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। ओके, कोई दिक्कत जी नहीं ना समझने में? चलो ये जूम मैंने ज़्यादा कर लिया इसलिए दिक्कत होता है। हम्म, चलो नेक्स्ट सवाल। अब देखो भैया नेक्स्ट सवाल है चौथा नंबर, बहुत बढ़िया। ए बराबर दे रखा है माइनस का एक और डी बराबर दे रखा है एक बटे दो। ध्यान दीजिएगा, ए बराबर पहला पद हो गया वन और ए टू बराबर हम लोग क्या जानते हैं ए प्लस डी, अर्थात यहाँ पे क्या हो जाएगा ए का मान है माइनस का एक और ये जो है प्लस करना है एक बटे दो, इसके नीचे कुछ नहीं एक। अब यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, एक और दो का एलसीएम हो जाएगा दो, एक दूना दो तो माइनस का दो और प्लस का एक, क्या हो जाएगा माइनस का एक प्लस का माइनस के दो में से एक घटेगा तो माइनस का एक बटे दो हो जाएगा, ठीक है। ए टू बराबर ए थ्री बराबर ए टू बराबर निकल गया, क्या हो जाएगा ए प्लस टू डी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा माइनस का एक, ए का मान प्लस है तो प्लस टू, टू गुने एक बटे दो का डी, डी का मान एक बटे दो, दो दूने दो दो ये तो खत्म हो गया, बच क्या गया माइनस का एक, अब प्लस माइनस का एक ना खत्म हो गया।
अच्छा डी का मान एक बटे दो ही है, खत्म हो गया। तब देखो बच क्या गया, माइनस का एक और प्लस का, सॉरी यार कैसे मैंने लिख दिया, चलो दिखना चाहिए आप लोग को थोड़ा सा यहाँ। अब यहाँ पे जो बच के आया है, जो यहाँ पे बच के आया है देख लो, यहाँ पे क्या बच गया, माइनस का एक प्लस एक, क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, प्लस माइनस खत्म हो जाएगा एक। ए फोर बराबर ए प्लस थ्री डी बराबर माइनस का एक प्लस थ्री गुने एक बटे दो, तो ये तो कटेगा नहीं, तीन एकम तीन हो जाएगा, बराबर देखो माइनस का एक प्लस तीन बटे दो हो जाएगा, नीचे कुछ नहीं तो एक। अब यहाँ पे ले लीजिए एक दो का एलसीएम, दो एकम दो, एक दूना दो, तो ऊपर पे माइनस का दो और प्लस का तीन, ठीक है, एक से ऊपर में। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक बटे दो हो जाएगा, बच जाएगा। इस तरह से एपी का सीरीज निकला है, एपी बराबर एक बट एक और माइनस एक बटे दो और जीरो और एक बटे दो, ये निकल के आया है। तो इसी तरीका से आप लोग का पूरा मैथ जो है मैं ख़त्म करूंगा, एक एक टॉपिक जो भी होगा, जैसे भी जिस तरह देखा जैसे समय मिलेगा उसी तरह से सभी सब्जेक्ट आप लोग को पढ़ाना है, तो इसलिए ओके इस video को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। इसी video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग का जो मर्जी होगा, जिस सवाल जो अध्याय का वो देखने का होगा देख लीजिएगा। ओके।